अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Kitchen With Seemab में वेलकम। अल्लाह ताला के फज़ल करम से आप ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ fish fry की रेसिपी शेयर करूंगी। Fish fry बहुत ही मज़ेदार रेस्टोरेंट स्टाइल जैसी बनाएंगे। मसाला फ़िश के अंदर तक जाएगा, बिल्कुल फ्लेवरफुल बनेगी Fish recipe. शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो किलो मैंने मछली ली है। मछली की बोटी दरमियानी साइज़ की है, ये देखिए। आप अपनी पसंद की कोई सी भी मछली ले सकते हैं। मछली की बहुत सी अकसाम होती हैं, आप अपनी पसंद की कोई सी भी मछली ले लें। मार्केट से जो मैंने मछली ली थी तो इस पर अजवाइन और नमक लगा हुआ था, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तकरीबन एक से डेढ़ घंटा अजवाइन और नमक लगा रहने के बाद मैंने मछली को वॉश कर लिया था। अब मछली को मैरिनेट कर लेते हैं। अब मछली को मैरिनेट करने के लिए कुछ मसाला जात लिए हैं मैंने, इनको मैंने ग्राइंड कर लेना है। वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा लिया है, वन टीस्पून काला ज़ीरा लिया है, हाफ़ टेबल स्पून मेथी दाना लिया है, सौंफ ली है हाफ़ टेबल स्पून, कलौंजी ली है मैंने हाफ़ टी स्पून, अजवाइन ली है वन टीस्पून। इन तमाम मसाला जात को मैं ग्राइंड कर लूँगी। इन मसाला जात से जो मछली में फ्लेवर आने वाला है वो बहुत ही अच्छा मज़े का और मछली बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल जैसी बनेगी। मछली को मैरिनेट कर लेते हैं। वन टीस्पून सुरख मिर्ची शामिल कर लेते हैं, हाफ टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्ची, हल्दी हाफ टेबल स्पून, नमक वन टेबल स्पून। नमक आप हस्ब ज़ायका भी ले सकते हैं। मछली में ऑलरेडी पहले ही नमक मौजूद होता है, इसलिए हमने नमक का इस्तेमाल कम करना है। लहसुन का पाउडर लेंगे हाफ टेबल स्पून, अदरक का पाउडर लेंगे हाफ टेबल स्पून। आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। पीसा हुआ खुश्क धनिया लेंगे हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला लेंगे वन टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर लेंगे हाफ टी स्पून, नींबू का रस थ्री टेबल स्पून, सिरका लेंगे थ्री टेबल स्पून। मसाला जो मैंने ग्राइंड किया था वो शामिल कर लेंगे। बेसन एक कप शामिल कर लेंगे और हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे इनको। इस तरह हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये बर्तन बहुत ही छोटा लग रहा है, आप थोड़ा सा बड़ा बर्तन लेकर इसमें मछली को मैरिनेट कीजिएगा ताकि तमाम मसाले जो है ना मछली के अंदर तक जाएं।
अच्छे से मिक्स करने के बाद तीन से चार घंटे के लिए मैं इनको कवर करके रख दूँगी ताकि तमाम मसाले अंदर तक चले जाएं। चार घंटे के बाद मछली मैरिनेट हो गई है। अब इसको फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई को मैंने चूल्हे पर रख दिया है। इसमें घी डालकर हाई फ्लेम पर रखा हुआ है ताकि घी अच्छे से गर्म हो जाए। घी गर्म हो गया है। अब इसमें फ़िश डालते हैं। एक एक करके फ़िश डालेंगे। पाँच से छः पीस मैं पहले डालूंगी। अब इनको चार से पाँच मिनट तक हमने फ्राई कर लेना है। और अब मैंने फ्लेम को मीडियम पर कर दिया है ताकि मछली अंदर तक पक जाए। अगर हमने फ्लेम हाई पे रखा तो बाहर से जो फ़िश है ना वो पक जाएगी, डार्क ब्राउन हो जाएगी और अंदर कच्ची ही रह जाएगी। इसलिए मैंने फ्लेम जो है ना मीडियम पर रख दिया है। एक मिनट फ्राई होने के बाद मैं इसकी साइड चेंज कर लूँगी। इस तरह वक्फे वक्फे से इसकी साइड चेंज कर लेंगे। ये देखिए फ़िश का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है। बाकी की जो फ़िश है ना वो भी मैं इस तरह ही फ्राई कर लूँगी। अब इसको मैं डिश आउट कर लूँगी। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मछली बहुत ही मज़े की बनी है, अंदर तक मसाला गया है। ये देखिए कितनी मज़े की, कितनी फ्लेवरफुल लग रही है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंजॉय कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।